Hi disciple, welcome to our YouTube channel Silver Guide में आप सभी का स्वागत करती हूँ। जैसे कि आज हम अपनी Silver Guide channel में आपको बेसिक फंडामेंटल के बारे में बताएंगे। हम Silver Guide में आपको बेसिक से लेकर प्रोफेशनल तक सारे कोर्सेज प्रोवाइड कराएंगे। तो आज हम जैसे बात करते हैं बेसिक फंडामेंटल के बारे में। बेसिक फंडामेंटल के बारे में बात करने के साथ साथ आज हम आपको बेसिक के बारे में कुछ चीज़ें बताएंगे, लेकिन उससे पहले आज हम क्या पढ़ेंगे वो चीज़ बता देती हूँ। तो आज हम पढ़ेंगे पेंट के बारे में। पेंट से पहले मैं कुछ आपको थ्योरी समझाना चाह रही हूँ। तो सबसे पहले आज हम computer की नॉलेज के साथ साथ computer की फुल फॉर्म के बारे में भी जान लेते हैं। तो computer की फुल फॉर्म होगी सी से कॉमन, ओ से ऑपरेटिंग, एम से मशीन, पी से पर्टिकुलर, यू से यूज्ड फॉर, टी से टेक्निकल एंड ई से एजुकेशन, आर से रिसर्च। ये तो बात हुई हमारी computer फुल फॉर्म के बारे में, लेकिन अगर हम हिंदी में भी इसकी नॉलेज लेना चाहें तो उसकी बात करते हैं। आमतौर पर यह संचालन यंत्र विशेष रूप से उपयोग होता है तकनीकी और शैक्षिक खोज के लिए। तो ये तो बात हुई हमारी computer फुल फॉर्म की। इससे आगे बढ़ते हैं, हम बात करते हैं हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर की। हार्डवेयर सॉफ्टवेयर होते क्या हैं, हम इनके बारे में भी नॉलेज जानकारी होनी चाहिए, तभी हम आगे अपना वर्क कर सकते हैं। तो हार्डवेयर हार्डवेयर वो होते हैं जिन्हें हम छू सकते हैं और सॉफ्टवेयर वो होते हैं जिन्हें हम छू नहीं सकते हैं। तो हार्डवेयर से जब बात करते हैं तो हार्डवेयर में कुछ पार्ट्स होते हैं, जैसे हमारा internal and external. Internal parts वो होंगे जो बहुत ज़रूरी होते हैं। अगर इंटरनल पार्ट्स होंगे ही नहीं तो हमारा जो computer है वो स्टार्ट ही नहीं होगा। और एक्सटर्नल, जैसे नाम से ही पता चल रहा है आपको, एक्सटर्नल मतलब एक्स्ट्रा पार्ट। तो बात करते हैं हम इंटरनल पार्ट्स की। तो इंटरनल पार्ट्स में कौन-कौन से पार्ट्स आते हैं? सबसे पहले आपका आ जाता है सीपीयू, सेकंड आता है आपका माउस, मॉनिटर, कीबोर्ड। अगर आप इंटरनल पार्ट्स के बारे में, जैसे हमने अभी बात की है, इंटरनल पार्ट्स से अगर हम सीपीयू ही स्किप कर दें, हटा दें, तो आपका computer चलेगा ही नहीं, स्टार्ट ही नहीं होगा। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, इंटरनल जो पार्ट्स है उसमें हमें जितने भी पार्ट्स हैं, जैसे माउस है, कीबोर्ड है, मॉनिटर है, सीपीयू है, वो ज़रूरी पार्ट्स हैं। अगर इनमें से कोई भी एक हम पार्ट्स हटा दें या ना रखें या ना लगाएं तो हमारा computer स्टार्ट नहीं होगा। नेक्स्ट बात करते हैं एक्सटर्नल पार्ट्स की। External parts printer and speaker.
प्रिंटर जैसे कि हमने अभी बात भी की थी एक्सटर्नल, एक्सटर्नल मतलब एक्स्ट्रा पार्ट, तो एक्स्ट्रा पार्ट अगर ये होंगे आपके सिस्टम में तो भी कोई दिक्कत नहीं है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, और अगर नहीं होंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। कहने का मतलब है जैसे आपके इंटरनल पार्ट्स, इंटरनल पार्ट्स मतलब बहुत ज़रूरी पार्ट्स हैं, अगर उसमें से एक भी पार्ट्स मिस हो जाता है तो आपका computer यूज़ नहीं होगा। इसी तरह से एक्सटर्नल पार्ट जैसे स्पीकर है, स्पीकर सॉन्ग सुनने वगैरह के लिए होता है, तो अगर हम अपने computer में सॉन्ग वगैरह नहीं सुनेंगे तो आजकल के मोबाइल हो गए, टीवी हो गए, उन पे हम सुन सकते हैं, देख सकते हैं। ऐसे ही प्रिंटर हार्ड कॉपी निकल के आती है। इसी तरह से अगर हमें कोई भी रिज्यूम वगैरह निकलवाना हो, लेकिन अगर हम अपना वर्क कर सकते हैं, लेकिन प्रिंटर ये नहीं ज़रूरी पार्ट्स नहीं है, तो ये एक्सटर्नल पार्ट्स होंगे, मतलब एक्स्ट्रा पार्ट होंगे। बात करते हैं अब सॉफ्टवेयर की। अभी तो हमने बात की हार्डवेयर की। हार्डवेयर मतलब जिन्हें हम टच कर सकते हैं, छू सकते हैं, जिन पे अपना वर्क कर सकते हैं। अब नेक्स्ट होगा आपका सॉफ्टवेयर। सॉफ्टवेयर में सबसे पहले आपकी कुछ टॉपिक आ जाएंगे। सबसे पहले ऑपरेटिंग सिस्टम, नेक्स्ट आपका system software, application software, device driver. Operating system, operating system होता क्या है? सॉफ्टवेयर के बारे में तो मैं आपको जैसे बता चुकी हूँ, सॉफ्टवेयर वो होंगे जिन्हें हम छू नहीं सकते हैं। जैसे आप बात करते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम की, तो हम ऑपरेटिंग सिस्टम, ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है? ऑपरेटिंग सिस्टम होता है ऑपरेट करना computer को, सिस्टम को ऑपरेट करना। ऑपरेट करना मतलब कि अगर आपका सिस्टम बिना विंडो के वर्क कर सकता है, नहीं, तो विंडो होनी ज़रूरी है। विंडो आपकी कोई भी हो, विंडो एक्सपी हो, विंडो सेवन हो, विंडो एट हो, विंडो नाइन हो, विंडो टेन हो, कोई भी विंडो हो, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आपके सिस्टम में विंडो होनी ज़रूरी है, उसको ऑपरेट करना ज़रूरी है। तो ये आपका ऑपरेटिंग सिस्टम कहलाएगा। नेक्स्ट आ जाता है इसमें आपका सिस्टम सॉफ्टवेयर। सिस्टम सॉफ्टवेयर क्या होता है? सिस्टम सॉफ्टवेयर जब हम ऑपरेटिंग, जब हम विंडो इंस्टॉल करते हैं तो उसके साथ कुछ सिस्टम सॉफ्टवेयर आते हैं, जैसे कि पेंट आपका, नोटपैड, वर्डपैड, कैलकुलेट, ईटीसी और भी मोर होते हैं। तो नेक्स्ट बात करते हैं हम एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर की। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर क्या होते हैं? एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होते हैं कि उनको हमें अलग से डालना होता है या आपको अलग से इंस्टॉल करना होता है, चाहे तो आप नेट वगैरह से करें या आप कहीं भी बाहर इंस्टॉल कराएं या खुद से भी इंस्टॉल कर सकते हैं। तो जैसे आप एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर कौन-कौन से होंगे, एम एस ऑफिस होगा, टैली होगा, फ़ोटोशॉप होगा, ऑटो कैड होगा, कॉरल ड्रा होगा, एम थ्री डी मैक्स होगा, आफ्टर इफेक्ट होगा, ई टी सी और भी बहुत सारे होते हैं एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर जैसे कि मैं आपको आज मोबाइल का एक एग्जांपल दूंगी। आप मोबाइल में वर्क वगैरह कर सकते हैं, उसके वायर को छू सकते हैं, उसके चार्जर को छू सकते हैं, मोबाइल हम टच कर सकते हैं, तो वो क्या हो जाएंगे आपके हार्डवेयर। जिस जैसे कि हम व्हाट्सअप वगैरह, फेसबुक जैसे यूज़ करते हैं, उसमें हम अपना वर्क करते हैं, किसी से बात करते हैं तो हम उन्हें छू नहीं सकते ना, हम उनसे बात कर सकते हैं, तो वो हो जाएंगे आपके सॉफ्टवेयर। तो सेम ऐसे ही हार्डवेयर सॉफ्टवेयर सिस्टम में होते हैं। तो नेक्स्ट बात करते हैं आज हम डिवाइस ड्राइवर की। डिवाइस ड्राइवर में सबसे पहले कुछ टॉपिक आ जाते हैं, वो देख लेते हैं। Sound driver, display driver, LAN driver, WiFi driver, ETC। Sound driver होता क्या है? साउंड ड्राइवर अगर हमें कोई भी स्पीकर, जैसे अभी हमने बात की है एक्सटर्नल पार्ट्स में स्पीकर, तो अगर हम यहाँ से साउंड के लिए अगर कुछ सुनना वगैरह चाहें तो उसके लिए एक ड्राइवर होता है। अगर आप इसमें स्पीकर वगैरह भी लगा लेंगे और इसमें साउंड ड्राइवर नहीं होगा आपके computer में, सिस्टम में, तो आप यहाँ से सॉन्ग नहीं सुन सकते, ना वीडियो देख सकते। इसी तरह से नेक्स्ट बात करें हम यहाँ से डिस्प्ले ड्राइवर की। डिस्प्ले ड्राइवर अगर आपको गेम वगैरह, गेम खेलना है या गेम वगैरह चलाना है तो उसके लिए आपको डिस्प्ले ड्राइवर की ज़रूरत पड़ती है। नेक्स्ट होता है आपका लैन ड्राइवर। लैन ड्राइवर अगर एक दूसरे से हमें कनेक्ट करना है सिस्टम को नेट वगैरह के थ्रू सर्वर करने के लिए। नेक्स्ट आ जाता है वाईफाई ड्राइवर। वाईफाई ड्राइवर अगर हमें हॉटस्पॉट से कनेक्ट करना है तो उसके लिए आपको वाईफाई ड्राइवर की ज़रूरत होती है। अगर आपके ये ड्राइवर नहीं होंगे तो आप ना तो हॉटस्पॉट से कनेक्ट करके यूज़ कर सकते हैं, ना लैन ड्राइवर से कर सकते हैं, ऐसे ही डिस्प्ले हो जाएगा, ऐसे ही साउंड ड्राइवर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करें तो आज हम माउस, माउस की बात करें तो माउस में सबसे पहले हमारे यहाँ पे तीन बटन होते हैं। तीन बटन कौन से होंगे? एक तो आपका लेफ्ट क्लिक होगा। लेफ्ट क्लिक कैसे होगा? लेफ्ट क्लिक हमारा कोई भी सिलेक्ट, सिलेक्शन के लिए। नेक्स्ट होगा आपका राइट क्लिक। राइट क्लिक होगा ऑप्शन, मतलब ऑप्शन ओपन करने के लिए। नेक्स्ट होगा आपका स्क्रॉल बार। स्क्रॉल बार से अगर हमारे पास बहुत बड़ी लिस्ट है तो उसको अप डाउन से हम देख सकते हैं। तो ये तो ही हमारी थ्योरी की बात। जैसे कि हम बात करते हैं, अब ये हम बात करते हैं आज पेंट की। पेंट से पहले लेकिन छोटी सी मैं इंफॉर्मेशन और देना चाहूँगी आपको। सबसे पहले जहाँ मेरा ये कर्सर मूव कर रहा है, जैसे आपको दिखाई भी दे रहा होगा, तो ये होता है हमारा cursor move. Left click, right click मैं आपको बता ही चुकी हूँ माउस से। अब यहाँ से जो हमें दिखाई दे रहा है ये होती है आपका डेस्कटॉप। डेस्कटॉप मतलब डिस्प्ले जो हमें दिखाई दे रहा है सिस्टम का। इस पे जो हमें ये छोटे-छोटे बॉक्स दिखाई दे रहे हैं इनको बोलते हैं आइकन्स। आइकन्स मतलब होते हैं जैसे हम कोई भी, जैसे मैंने अभी सॉफ्टवेयर की बात की है तो सॉफ्टवेयर के रूप में हम यहाँ से एक शॉर्टकट की बना देते हैं कि ओपनली हम बाहर आइकन से ओपन कर सकते हैं। जैसे अगर आपको यहाँ से computer ओपन करना है तो computer के लिए हम क्या करेंगे, कम माउस से राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करते ही वो हमें कुछ ऑप्शनल देता है, मतलब कुछ ऑप्शन देता है, जैसे ओपन, मैनेज वगैरह, properties, delete, rename, create, shortcut key वगैरह। तो यहाँ से आप लेफ्ट क्लिक करके ओपन कर सकते हैं, मतलब उसको सिलेक्ट कर, सिलेक्ट कर सकते हैं कि हमें ओपन करना है computer, तो आप यहाँ से computer ओपन कर सकते हैं।
लेकिन हम बात करते हैं आज पेंट की, तो पेंट से सबसे पहले हम यहाँ स्टार्ट मेन्यू विंडो बोल, विंडो भी बोला जाता है, स्टार्ट मेन्यू भी बोला जाता है, लेकिन उससे पहले ये आपका क्या बोला जाएगा, इसको बोलते हैं टास्क बार। टास्क बार के लिए स्टार्टिंग में आ जाएगा आपका start menu bar. Start menu bar पे जाएंगे और यहाँ से हमें पेंट ओपन करना है। तो पेंट ओपन करेंगे कैसे आज हम, तो उसके लिए हमें ऑल प्रोग्राम पे जाना है। ऑल प्रोग्राम पे जाने के बाद ऐसे सीरीज़ का ऑप्शन आता है, इस पर क्लिक करना है और यहाँ से हमें पेंट का ऑप्शन मिल जाएगा। पेंट पे हमें लेफ़्ट क्लिक कर देना है माउस से। तो आज आपका पेंट स्टार्ट हो चुका है। पेंट स्टार्ट करने से पहले भी कुछ छोटी सी जानकारी और देना चाहूँगी मैं आपको। सबसे पहले अनटाइटल पेंट, इसको क्या बोलते हैं पता होना चाहिए हमें। इसको बोला जाता है title bar. Title bar, title bar जैसे आपको देखा भी होगा, सुना भी होगा कि अगर आप मूवी वगैरह देख रहे हैं या सीरियल देख रहे हैं या आप स्टडी ही कर रहे हैं, अगर कोई दूसरा बंदा आपसे पूछता है कि आप क्या कर रहे हैं, टीवी देख रहे हैं या आप स्टडी कर रहे हैं या आप मूवी देख रहे हैं, तो आप यही तो कहेंगे ना कि हाँ मैं ये वाली मूवी देख रहा हूँ, हाँ मैं ये वाला सीरियल देख रहा हूँ या मैं ये बुक पढ़ रहा हूँ, तो उसका टाइटल ही तो बताएंगे। तो टाइटल का मतलब होगा कि आप अगर कुछ भी पेंट में वर्क करते हैं तो उसको अपने नाम से फाइल सेव करना, अपना नाम देना, अपना टाइटल देना, तो ये हो गया आपका टाइटल बार। ये तो बात होती है आपकी टाइटल बार की। टाइटल बार में सबसे लास्ट में आपके तीन ऑप्शन और शो करा रहा है। सबसे पहले क्लोज की बात कर लेते हैं। तो क्लोज मतलब अगर हमें यहाँ से क्लोज करना है अपना पेंट तो उसके लिए होगा। नेक्स्ट बात कर लेते हैं हम रिस्टोर डाउन। रिस्टोर डाउन से हम हाफ स्क्रीन मतलब छोटा या बड़ा कर सकते हैं। और आपको अगर मिनिमाइज़ करना है तो मिनिमाइज़ यहाँ पे हमें टास्क बार पे शो करा देगा। हम अदरवाइज़ कोई और सॉफ्टवेयर में वर्क करना है तो हम उसको कर सकते हैं मिनिमाइज़ करके। अब बात करते हैं अनटाइटल से लेफ्ट साइड एरिया की। इसको क्या बोला जाता है? इसको बोला जाता है quick access tool box. Next आ जाता है आपका पेंट रिबन बॉक्स। नेक्स्ट आ जाता है इसमें आपका होम एंड व्यू। इसको क्या बोला जाता है? इसको बोला जाता है आपका मेन्यू बार। नेक्स्ट आता है, नेक्स्ट आता है clipboard, image, tool, shape, colour palettes. इनको बोला जाता है standard bar and properties bar. बात करते हैं अब हम सबसे लास्ट में चलते हैं। इसको बोला जाता है स्टेटस बार, जहाँ पे आपका hundred zoom out and zoom in का ऑप्शन शो करा रहा है, यानी कि जूम का ऑप्शन शो करा रहा है। इसको बोला जाता है स्टेटस बार और इसके बारे में हम पहले ही बात कर चुके हैं। टास्क बार होगा ये आपका।
जैसे कि आज हम आपको पेंट पढ़ाने वाले हैं तो पेंट पढ़ाने के लिए सबसे पहले आपके टूल्स आते हैं। अब टूल्स में आप पेंसिल चलाना चाहते हैं तो पेंसिल में सबसे पहले ऑप्शन आता है कि अगर हमें पेंसिल से कोई भी शेप वगैरह बनानी है, जैसे मैं यहाँ लाइन एक ड्रॉ कर रही हूँ, अब लाइन ड्रॉ मैं कर रही हूँ ये थोड़ी लेकिन अनस्ट्रेट मतलब तिरछी हो रही है। अब मुझे इसको स्ट्रेट ड्रॉ करना है तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ से हम स्ट्रेट भी ड्रॉ कर सकते हैं और अगर आपको तिरछी करना है तो तिरछी भी कर सकते हैं, मतलब अनस्ट्रेट भी कर सकते हैं। तो ये तो बात हुई हमारी पेंसिल की। पेंसिल के बाद आ जाता है आपका fill with colour. Fill with colour कैसे यूज़ होगा? फिल विद कलर कोई भी आप यहाँ से शेप ले लेते हैं। अब हम आते हैं शेप में, जैसे मुझे डायमंड वाली शेप चाहिए, लेकिन शेप से पहले मुझे इसको रफ करना है जो हमने पेंसिल ड्रॉ की थी, तो उसके लिए नेक्स्ट ऑप्शन जो होगा, नेक्स्ट टूल्स जो होगा आपका इरेजर का होगा। इरेजर में आएंगे, इरेजर का साइज़ बड़ा करने के लिए शॉर्टकट की होगी, कंट्रोल के साथ आप प्लस करेंगे तो साइज़ वो इंक्रीज़ कर देगा। अगर आपको यहाँ से डिक्रीज़ करना है, छोटा करना है साइज़ इरेजर, तो उसके लिए आप कंट्रोल के साथ माइनस कर देंगे तो इरेजर साइज़ छोटा कर सकते हैं, और कंट्रोल के साथ प्लस करेंगे तो आप इरेजर साइज़ बड़ा कर सकते हैं। तो हम आसानी से इरेज कर सकते हैं इरेजर की हेल्प से। नेक्स्ट बात करते हैं हम आप, आज हम फिल विद कलर की जैसे, तो फिल विद कलर करने के लिए या तो आप पेंसिल से कोई शेप बनाएंगे। अगर आप पेंसिल से शेप नहीं बनाना चाह रहे हैं तो आपको यहाँ से शेप के ऑप्शन दिए गए हैं। जैसे हमने यहाँ से सिक्स पॉइंट स्टार ले सकते हैं। हमें माउस से लेफ़्ट क्लिक से साइज़ अपने अकॉर्डिंग रखना है स्टार का, जितना आप बड़ा और कितना छोटा चाह रहे हैं। नेक्स्ट कोई दूसरी शेप लेनी है, जैसे अगर हमें यहाँ से रेक्टेंगल लेना है तो आप रेक्टेंगल भी ले सकते हैं। एरोज़ यूज़ करने हैं तो हम एरोज़ मतलब लेफ़्ट या राइट, टॉप बॉटम कोई भी एक एरो ले सकते हैं। अब ये तो बात रही हमारी शेप की। अब हम बात करते हैं सेकंड टूल बॉक्स की। सेकंड टूल्स मैंने जैसे अभी बात किया था फिल विद कलर होगा। फिल विद कलर क्या करके देगा? फिल विद कलर हमें कलर फिल करेगा। किसमें? जो हमने अभी शेप बनाई है। तो शेप जो हमने बनाई है उनमें कलर फिल करने के लिए फिल विद कलर ले लेते हैं। कलर प्लेट्स में आते हैं, जो हमें यहाँ से कलर अच्छा लगे अपने अकॉर्डिंग आप कोई भी एक कलर रख सकते हैं। जैसे मुझे ये ग्रीन कलर लेना है और मैंने अपने रेक्टेंगल वाली शेप में फिल कर दिया। नेक्स्ट मैं बात करती हूँ, यहाँ से कोई भी दूसरा कलर ले सकते हैं। हमें एरो में रेड कलर फिल करना है और यहाँ से येलो कलर फिल करना है हमें सिक्स स्टार वाली शेप में। नेक्स्ट बात करते हैं, आप यहाँ से जैसे हमने ये अपनी पेंटिंग बना ली, अपनी कोई भी एक पिक्चर ड्रॉ कर लेंगे, आप कुछ भी बनाना चाहें। यहाँ से मैंने सिक्स स्टार पॉइंट ले लिया, रेक्टेंगल ले लिया, एरो ले लिया। अब मुझे इस पर अपना नाम लिखना है। नाम मतलब कि जैसे आपने देखा होगा पेंटिंग वगैरह अगर कोई बनाता है पेंटर तो उस पर नाम लिखा हुआ होता है उसी बंदे का कि ये उसने बनाई है, कोई भी एक नाम। तो उसके लिए यहाँ से हम टेक्स्ट टूल बॉक्स ले लेते हैं। टेक्स्ट टूल बॉक्स पे क्लिक करेंगे, आपको जहाँ भी नाम लिखना है, शेप पर लिखना है या शेप से अदर कहीं भी लिखना है, लेफ्ट में, राइट में, टॉप में, बॉटम में, कोई भी एक एरिया चूज़ कर लेंगे और वहीं पे हम लेफ्ट माउस क्लिक कर देंगे। और जब हम लेफ्ट क्लिक माउस क्लिक करते हैं तो यहाँ से आपके टेक्स्ट टूल बॉक्स के साथ साथ टेक्स्ट टूल की कुछ छोटी सी इंफॉर्मेशन भी दिखाता है वो कि अगर हमें इसका साइज़ बड़ा छोटा करना है टेक्स्ट का, या हमें टेक्स्ट में कोई दूसरा कलर फिल करना है, या टेक्स्ट को हमें बोल्ड बोल्ट में डार्क रखना है, तो आप यहाँ से कुछ ऑप्शन लेके कर सकते हैं। कैसे करेंगे, जैसे मुझे अपना जो टेक्स्ट है वो रेड कलर में लिखना है तो हम यहाँ से रेड कलर चूज़ कर लेते हैं और जो भी आपको लिखना है वो हम यहाँ से आज लिख सकते हैं। जैसे हमें अपना नाम लिखना है, मैं पेंट लिखना चाह रही हूँ तो मैंने पेंट लिख दिया और वही पेंट हम लिखने के बाद कहीं भी बाहर स्क्रीन पे क्लिक कर देंगे तो वो नाम हमें वहीं शो कराएगा जहां हमने लिखा है। लेफ्ट साइड हो, राइट साइड हो, टॉप में हो, बॉटम में हो, शेप के ऊपर हो। अब बात करते हैं इरेजर की। इरेजर की हम पहले ही बात कर चुके हैं। इरेजर मतलब रफ करने के लिए होगा। नेक्स्ट बात करते हैं हम यहाँ से आज आपकी कलर पीकर की। अब कलर पीकर कैसे यूज़ होता है ये देख लेते हैं। उसके लिए हम कुछ शेप और ले लेते हैं, जैसे मैंने डायमंड शेप ले ली। नेक्स्ट हमने यहाँ पे स्टार वाले ले लेते हैं, फाइव स्टार। अब इन दो शेप में भी अलग-अलग कलर फिल कर लेंगे। जैसे हमने यहाँ से कोई दूसरा कलर ले लिया और यहाँ से हमने कोई ग्रे कलर ले लेते हैं। अब हम देखो जितनी भी हमने यहाँ पे शेप बनाई हुई है सब में अलग-अलग ही कलर फिल हैं। अगर आप चाह रहे हो कि कलर पिकर की हेल्प से हम सेम यही वाला आपको कलर सेकंड में, थर्ड में, फोर्थ में, जितनी भी मतलब आपके पास शेप हैं, चाहे आपके पास दो हैं, चार हैं, पाँच हैं, छः हैं, उन्हीं सब में एक ही कलर फिल करना चाह रहे हैं तो उसके लिए कलर पिकर यूज़ होगा। कलर पिकर करता क्या है, कलर मतलब रंग और पिकर मतलब कोई भी एक रंग पिक करना और पिक करके दूसरी शेप में फिल करना। तो उसके लिए क्या करेंगे, हम यहाँ से कलर पिकर ऑप्शन ले लेते हैं। जो भी हमें कलर पिक करना है वही वाला कलर पिक कर लेते हैं। जैसे मुझे ये येलो कलर पिक करना है और येलो कलर पिक करने के बाद हमें नेक्स्ट फाइव स्टार वाली शेप में सेम कलर फिल करना है, डायमंड वाली शेप में फिल करना है एंड एरोज वाली में भी करना है और बाकी हमें रेक्टेंगल वाली छोड़ देनी है। या अगर आपको रेक्टेंगल वाली में भी करना है तो हम यहाँ से क्या कर सकते हैं, बस क्लिक कर देंगे माउस से लेफ्ट क्लिक, तो आप उसी शेप में उसी तरह का कलर फिल कर सकते हैं जो हमने कलर पिकर से पिक किया है। आगे बात समझ में आप लोगों के? तो आप यहाँ से कलर पिकर की हेल्प से कोई भी एक कलर पिक करके सेम सभी में ही कलर फिल कर सकते हैं। अब बात करते हैं आप नेक्स्ट टूल्स की, मैग्नीफायर। मैग्नीफायर क्या करता है? मैग्नीफायर मतलब जूम करने के लिए। अगर आपको यही डायमंड वाली शेप या आपको जैसे नाम बहुत छोटा लिखा है, ये तो मैंने काफ़ी बड़ा लिखा हुआ है लेकिन बहुत छोटा लिखा है, लेकिन हमें जूम करके देखना है कि लिखा क्या है, या हमें अगर लाइन ब्रेक हो गई, जैसे हमने पेंसिल से कोई एक बना लेते हैं, कलर चेंज कर लेते हैं यहाँ से। अब यहाँ से कोई भी एक हमने शेप बना ली और शेप बनाने के बाद हमने यहाँ से कोई भी एक इस तरह से हमने शेप बना ली और शेप बनाने के बाद ब्रेक रह गया। जैसे हमने कोई भी पेंसिल से ले लेते हैं या आप शेप ही ले रहे हैं, हमें जूम करके देखना है। जूम मतलब मैग्नीफायर से हम बड़ा करके देख सकते हैं। कितना बड़ा करके देख सकते हैं हम 800 तक बड़ा करके देख सकते हैं, मतलब उसको जूम लेवल तक जितना हम जूम से कर सकते हैं ऐसे ही हम मैग्नीफायर से कर सकते हैं। तो मैग्नीफायर क्या काम करेगा, आपको जूम करने के लिए होगा। अब देखो मैं यहाँ से कोई भी एक दूसरा कलर ले लेती हूँ, जैसे मैंने ये वाला कलर ले लिया, लाइम कलर। लाइम कलर के लिए यहाँ से कोई भी एक फिल विद कलर से हम जैसे फिल कलर करते हैं तो वो पूरा जो हमारी एरोज वाली शेप है उसमें फिल कर देगा, लेकिन हमें एरो वाली में नहीं करना है, हमें खाली जो लाइन से हमने बनाई है उसी में ही फिल करना है। तो उसके लिए क्या करेंगे हम, पहले मैग्नीफायर से ये लाइन जो ब्रेक हुई हुई है उसको मिला देते हैं। कैसे, आइए जानते हैं। तो मैग्नीफायर टूल्स आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। जो भी हमें लाइन ब्रेक है उसको कंप्लीट करनी है तो मैग्नीफायर यूज़ करेंगे। फिर आप पेंसिल की हेल्प से कलर चेंज कर लेते हैं और यहाँ से हम इस लाइन को मिला देंगे। वापस से नॉर्मल करना है तो आपको व्यू में आना है और व्यू में आपका जूम ऑप्शन होगा और जूम ऑप्शन में हंड्रेड परसेंट का ऑप्शन होगा, इस पर क्लिक कर देंगे तो वापस से आपका जो पेपर साइज़ है वो नॉर्मल साइज़ में आ जाएगा। नॉर्मल साइज़ कितना होता है पेंट का, हंड्रेड परसेंट।
अगर आपसे कोई पूछ लेता है कि पेंट का पेपर साइज़ कितना होता है तो आप बता सकते हैं कि हंड्रेड परसेंट होता है। लेकिन हम बात कर रहे थे मैग्नीफायर की, तो मैग्नीफायर आपका यूज़ हो चुका। अब हम कोई भी कलर लें, जैसे मैंने ये पिंक कलर ले लिया, ये जैसे रोज़ कलर है, रोज़ कलर ले लेते हैं और यहाँ से फिल विद कलर से हम कलर फिल करते हैं जो हमने अपनी पेंसिल्स की हेल्प से शेप बनाई थी। तो देखो अब उसी शेप में फिल हुआ मैग्नीफायर की हेल्प से, जो ब्रेक हुई थी हमने उसको लाइन को मिला दिया। तो ये तो बात हुई आपकी टूल्स की, टूल्स समझ में आए। नेक्स्ट बात करते हैं आपकी ब्रश की। देखो ब्रश में सबसे पहले ब्रश का ऑप्शन आएगा, आप ब्रश साइज चेंज कर सकते हैं कंट्रोल प्लस से। जैसे अभी मैंने इरेजर के साथ भी बताया आपको, इरेजर भी आप कंट्रोल प्लस से बड़ा कर सकते हैं और छोटा करना है तो कंट्रोल माइनस के साथ कर सकते हैं। ऐसे ही हमारा ब्रश में ऑप्शन होंगे। ब्रश आप अलग-अलग तरीके के ब्रश होंगे, आप कोई भी एक ब्रश लें तो यहाँ से उसका साइज़ वगैरह चेंज करके आप ब्रश यूज़ कर सकते हैं। जैसे हमें कोई भी एक ब्रश यूज़ करना है, जैसे मुझे ये वाला ब्रश यूज़ करना है। इसके बाद नेक्स्ट आता है, यहाँ से नेक्स्ट ब्रश ले लेते हैं, नेक्स्ट ब्रश आता है। इसी तरह से अलग-अलग ब्रश होंगे, अलग-अलग ब्रश के लिए हम यहाँ से करके दिखा रहे हैं हम। जो भी आपको ब्रश लेना है सब में अलग-अलग ही स्टाइल होगा, जो भी आपको यूज़ करना है वो आप यूज़ कर सकते हैं। मैं तो यहाँ आपको रफली बता रही हूँ, आपको फेयरली अच्छे से ब्रश वगैरह यूज़ करने हैं। सब में देखो जो डिज़ाइन है आपके अलग-अलग ब्रशेज़ में अलग-अलग ही डिज़ाइन आएंगे, आप अपने ब्रश से यूज़ कर सकते हैं इस तरह से। तो ये तो रही ब्रश की बात। अब बात कर लेते हैं शेप की। शेप जैसे कि मैंने अभी आपको बताया भी है, फिल विद कलर करने के लिए आप यहाँ से कोई भी एक शेप ड्रॉ कर सकते हैं। तो हमें यहाँ से शेप ड्रॉ करने के लिए बस यहाँ से लेफ़्ट क्लिक करना होगा माउस का और वही शेप हमारी पेपर पे इंसर्ट कर सकते हैं लेफ़्ट माउस क्लिक से। अब यहाँ से हमें इससे भी एक्स्ट्रा कुछ चाहिए शेप, तो उसके लिए मोर ऑप्शन में आएंगे। यहाँ से हमें मोर मतलब सभी तरीके की शेप दिखा देगा। हम यहाँ से कोई भी एक शेप ले लेते हैं और इंसर्ट करा लेते हैं। साइज़ अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं हम शेप का, छोटा या बड़ा जितना भी हमें रखना हो। इसके बाद हम बात करते हैं आउटलाइन एंड फिल की। फिल एंड आउटलाइन कैसे यूज़ होगा इसके बारे में आज जानते हैं। इसके लिए हम यहाँ से अभी अपना एक न्यू पेपर ले लेते हैं। अब यहाँ से हमें जैसे ये हमने डायमंड वाली शेप ले लेते हैं, शेप हमने इंसर्ट करा ली। अब हमें क्या करना है, जो इसकी आउटलाइन है, अब हमें इसका जो आउटलाइन बहुत बारीक आ रही है, मुझे इसका साइज़ ज़्यादा करना है, तो उसके लिए क्या करेंगे हम, यहाँ साइज़ का एक ऑप्शन होगा सिलेक्ट होते हुए अपनी शेप को साइज़ पे क्लिक करना है माउस से लेफ़्ट। अब माउस से लेफ़्ट क्लिक जब आप करेंगे तो ये तो बात रही हमारे यहाँ से, अगर हमें ऑप्शन से करना हो और अगर हम शॉर्टकट की से करें तो शॉर्टकट की के बारे में कंट्रोल प्लस के साथ हम साइज़ ज़्यादा कर सकते हैं। आउटलाइन का जो हम यहाँ से शेप बना रहे हैं उसकी चारों ओर आउटलाइन जो होती है उसका साइज़। अब उस साइज़ में हमें कोई एक आउटलाइन कलर फिल करना है। यहाँ से आपको कुछ मोर कलर मिल जाते हैं, अगर हमें नहीं चाहिए तो यहाँ से नो आउटलाइन ले सकते हैं, सॉलिड चाहिए तो हम यहाँ से सॉलिड कलर ले सकते हैं। इसी तरह से हम जो भी यहाँ से एक आउटलाइन कलर फिल ले रहे हैं तो हम वही कलर यहाँ से इंसर्ट करा सकते हैं, मतलब फिल करा सकते हैं। तो आप जैसे हमने वाटर मार्क कलर ले लिया, वाटर कलर लेने के बाद हम यहाँ से अब कोई भी एक शेप बनाएंगे आप, तो देखो वो उसी तरह की शेप बनेगी जैसे हमने आउटलाइन में कलर लिया है, मतलब उसकी आउटलाइन डिज़ाइनिंग ली है। अब आप चाह रहे हैं कि हमने आउटलाइन डिज़ाइनिंग तो ले ली, लेकिन मुझे अंदर मतलब इसके फिल में भी इसी तरह का वाटर कलर चाहिए या आपको नेचुरल कलर चाहिए या ऑयल कुछ भी चाहिए, तो उसके लिए हम वापस से एक शेप बना लेते हैं या आपकी शेप बनी हुई है, बस यहाँ फिल में जाएंगे और फिल में लेने के बाद हम यहाँ से सेम ऐसे ही नेचुरल कलर लेना हो, वाटर लेना हो, लेकिन ये हमें दिखाई नहीं दे रहा है। क्यों? क्योंकि देखो बैकग्राउंड जो है वो वाइट है और जो हमारी शेप है उसके जो अंदर फिल है वो कोई कलर फिल है नहीं, उसके अंदर भी वाइट कलर, और वाइट पे वाइट कैसे दिखाई देगा, तो इससे पहले हम एक कलर फिल कर लेते हैं अपना फिल ऑप्शन यूज़ करने से पहले। तो उसके लिए हम यहाँ से वापस से टूल्स में आते हैं, फिल विद कलर पे आना है और फिल विद कलर पे आने के बाद कोई भी आप एक कलर ले लेते हैं, येलो कलर फिल कर लिया हमने और वापस से हमें एक शेप ड्रॉ कर लेनी है। जैसे हमने रेक्टेंगल की शेप ड्रॉ कर ली, कलर चेंज कर लेते हैं आप, हमने ब्लैक कलर रख लिया कलर वन में, कलर वन की भी अभी बात करेंगे लेकिन उससे पहले फिल कलर की बात कर लेते हैं। अब यहाँ से शेप फिल, शेप फिल मतलब हमने एक शेप बना ली, इसके अंदर आप कौन सा फिल रखना चाह रहे हैं, तो उसके लिए यहाँ से कुछ ऑप्शन होंगे। जैसे सेम अभी मैंने आउटलाइन में भी बात की थी, सॉलिड, मार्कर, नेचुरल वगैरह, तो यहाँ से आप जो भी एक फिल लेंगे वो उसी तरह का फिल शेप करके दिखाएगा। आपको जो भी अच्छा लगे हम वहीं पे क्लिक कर देंगे। जैसे मुझे ये नेचुरल पेंसिल चाहिए तो यहाँ पे हम इस पे ही शेप फिल पे क्लिक कर देते हैं। अब हम बात करते हैं कोई दूसरा कलर, जैसे हमने कलर प्लेट्स में गए और कलर प्लेट्स में जाने के बाद हमने फिल विद कलर से इसमें कलर फिल कर लिया, तो देखो हमारा यहाँ से ऑलरेडी पहले से ही कलर फिल है येलो, तो हमें वो दिखा रहा है येलो नहीं फिल है, वो हमें पीछे जो शेप है हमारी बैक में वो उसको दिखा रहा है। लेकिन अगर मैं इस शेप में फिल करना चाहूँ तो हमें इसमें सॉलिड ही दिखाएगा।
अब यहाँ से हम इसी तरह से शेप फिल कर सकते हैं। तो उसके लिए हम यहाँ से पहले एक शेप इंसर्ट करा लेते हैं। यहाँ से हमें कोई दूसरा कलर लेना है, फिल करा लेंगे फिल विद कलर से। यहाँ से आप फिल विद कलर से कलर फिल करा सकते हैं। देखो वो शेप के ऊपर आ रहा है तो इसलिए वो शेप नहीं दिखा रहा है। तो हम यहाँ से क्या कर लेते हैं, न्यू पेज ले लेते हैं। अब यहाँ से हम कोई एक शेप बना लेते हैं और यहाँ से हमने कोई भी शेप फिल से कलर फिल कर लेंगे। तो देखो जैसे हमने आउटलाइन में शेप फिल लिया था, दोनों में सेम ऐसे ही वो वर्क कर रहा है अपना काम। अब बात कर लेते हैं कलर वन की। Colour one and colour two क्या होता है, देखो जैसे नाम ही हमें दिखा रहा है कलर वन मतलब फोर ग्राउंड कलर। फोरग्राउंड मतलब क्या होता है, जैसे आपने कोई भी एक इंसर्ट कर लेते हैं, सबसे पहले तो हम शेप इंसर्ट कर लेते हैं और शेप इंसर्ट करने के बाद हम इसमें कोई भी एक कलर फिल कर रहे हैं तो यह ये आपका क्या हुआ, ये हुआ हमारा फोरग्राउंड कलर। लेकिन अगर हमें शेप में ना करके बैक में करना हो, बैक में मतलब हमें बैकग्राउंड में करना हो, तो बैकग्राउंड कलर कौन से होंगे, कलर टू। तो देखो बैकग्राउंड कलर हमेशा वाइट रहता है, लेकिन अगर आपको कोई दूसरा कलर रखना है बैकग्राउंड में तो हम यहाँ से बैकग्राउंड कलर भी रख सकते हैं, नहीं तो हम कलर वन से आप यहाँ से कोई भी एक कलर रख सकते हैं अपने बैकग्राउंड में। ये जो कलर टू होगा इसका जो रिलेटेड होगा वो क्या होगा, इरेजर। जैसे हम इरेज करते हैं तो इरेज आपका वाइट करता है, लेकिन अगर हम कलर टू में कोई एक कलर फिल कर देते हैं तो वो बैकग्राउंड में भी अब कलर फिल करके देगा, मतलब जो इरेजर है वो कलरफुल इरेजर हो जाएगी। तो इसलिए हमें कलर टू में हमेशा याद रखना है वाइट ही कलर रखना है, क्योंकि ये हमें इरेजर मतलब बैकग्राउंड कलर है और फोरग्राउंड कलर मतलब हम शेप में भी फिल कर सकते हैं और बैकग्राउंड में भी कर सकते हैं। अब बात करते हैं हम कलर की। तो हमें जैसे कलर प्लेट्स में कुछ कलर हमें दिखा रहा है, लेकिन हमें इनसे अलग कुछ हटके कुछ नया सा यूनिक सा कलर बनाना है, या आपको कोई अच्छा लग रहा है, हमें जैसे रेड कलर थोड़ा लाइट लेना है, या हमें पिंक कलर लेना है, या हमें ब्लू कलर लेना है, जैसे कि मोस्टली इसमें सभी दिखा रहा है, लेकिन हमें इनसे हटके कुछ कलर लेना है, तो वो कलर कैसे आएंगे, क्योंकि इसमें तो है नहीं। तो उसके लिए हमें यहाँ से एडिट कलर का ऑप्शन मिलता है। एडिट मतलब बनाना और कलर मतलब रंग, कोई भी एक नया रंग बनाना। तो यहाँ से तो हम कलर प्लेट से कोई भी एक अपना कलर चूज़ करके फिल कर सकते हैं, लेकिन अगर हमें बनाना हो कलर तो उसके लिए क्या करेंगे, हम एडिट कलर पे आएंगे और एडिट कलर पे आने के बाद हमें बस माउस से लेफ्ट क्लिक करना है एडिट कलर पे, और आपको एक एडिट कलर का बॉक्स ओपन करके देगा। अब हमें यहाँ से कुछ वो कलर दे रहा है, कुछ अलग अलग देखो बेसिक कलर दे रहा है। ये तो होंगे आपके बेसिक कलर कि आपने यहाँ से कोई भी एक चूज़ किया और यहाँ से हमने ऐड टू कस्टम किया और add sorry add to custom करने के बाद हम यहाँ से कस्टम कलर में शो करा देता है और कस्टम शो में जब करा देगा तो हम बस खाली ओके करेंगे माउस से लेफ्ट क्लिक, तो वो हमें जो हमारी कलर प्लेट्स होगी, जो हमारी एक ब्लैंक कलर प्लेट्स में लाइन दिख रही है, हमें जितने भी हम कलर बनाएंगे, वन कलर बनाया, सेकंड बनाया, थर्ड बनाया, फोर्थ बनाया, आप कहने का मतलब जितने भी बनाते हैं वो हमें कलर प्लेट्स में शो करा देगा। तो कैसे कराएगा, जैसे हमने अभी इंसर्ट भी किया ये, लेकिन ये तो हमने बेसिक कलर से किया, लेकिन हम अपना कोई भी एक नया कलर बनाना चाहें जो कि हमें कलर प्लेट्स में ना हो, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, आपको यहाँ पे स्क्रीन पे दिख रहा है हम एक ऐड टू कस्टम से पहले कुछ कलर प्लेट्स दिख रही होगी। ये तो हमारी बेसिक कलर हो गया, लेकिन इसमें आप कोई भी एक कलर बना सकते हैं माउस लेफ्ट क्लिक से। अब जब हम बना रहे हैं तो हमारे पास कुछ नंबर चल रहे हैं रेड, ग्रीन, ब्लू एंड वगैरह में, तो ये क्या चीज़ है ये भी हम बताएंगे, लेकिन उससे पहले हम खाली बना लेते हैं। सबसे पहले हमने यहाँ से कोई भी एक कलर बना लिया माउस लेफ्ट क्लिक से, लेकिन अगर मुझे इसी नंबर से बनाना हो तो उसके लिए क्या करेंगे, जैसे हमने यहाँ से लाइट एंड डार्क जितना रखना है आप लाइट एंड डार्क रख सकते हैं, स्केल हमें दिखा दिखा रहा है। और अगर हमें यहाँ से नंबर से बनाना है तो नंबर से बनाने के लिए हमें रेड पे, जैसे हमने यहाँ पे हंड्रेड किया, हमने हंड्रेड डाल दिया तो देखो वो हमें पैरेट कलर दे रहा है। हमें ग्रीन में डालना है वन फिफ्टी, वन फिफ्टी करते ही वो थोड़ा डार्क, थोड़ा डार्क ले लेता है। नेक्स्ट आते हैं हम यहाँ से ब्लू में, ब्लू में रख लेते हैं हम 180। तो देखो 180 करते ही वो कलर चेंज कर देता है। और अगर हम 180 ना रखें, खाली 18 रखें, तो हमें वो ग्रीन जो हमने कलर बनाने वाले हैं या हम कलर जो बना रहे हैं वो शो करा रहा है। इसी तरह से हम नंबर से भी कोई एक कलर बना सकते हैं, अपना कुछ भी एक नंबर मार्क्स रख के वही हमारा एक कलर बन जाएगा। ठीक है, ये हमारा जैसे कहते हैं ना मेहंदिया कलर, तो वो वाला कलर बन गया। तो हम यहाँ से कलर बना सकते हैं कैसे, एडिट कलर में। चाहे तो आप यहाँ से बेसिकली माउस क्लिक से भी बना सकते हैं, लेफ्ट क्लिक से, या आप यहाँ से नंबर मतलब मार्क्स दे के भी बना सकते हैं। फिर ऐड टू कस्टम कर देंगे। ऐड टू कस्टम करने के बाद कस्टम लिस्ट में शो करा देगा और हम यहाँ से ओके कर देंगे। ओके नहीं करना है तो आप यहाँ से एंटर भी कर सकते हैं और एंटर करने के बाद हम बस यहाँ से हमें कलर प्लेट्स में शो करा देगा और वही कलर हम अपनी शेप में फिल कर सकते हैं फिल विथ कलर से। और आप फिल विथ कलर से कोई भी एक डार्क ग्रीन ले सकते हैं।
एक्स वाई जेड जो हमने डार्क ग्रीन दूसरा बनाया था वो भी ले सकते हैं, या आपको कोई दूसरा कलर बनाना है तो हम दूसरा कलर भी बना सकते हैं। कैसे? जैसे हमने अभी बात की है एडिट कलर से, तो एडिट कलर से हम नया कलर बना भी सकते हैं और ऐड भी कर सकते हैं। तो एडिट कलर आपका इम्पॉर्टेंट होगा। कलर प्लेट्स में कुछ ही ऑप्शन, कुछ ही कलर दिखाई देगा, लेकिन अगर हमें इससे अलग कुछ बनाना है तो उसके लिए हम एडिट कलर में जाएंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। अब नेक्स्ट टॉपिक के लिए हम नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं आपको। धन्यवाद।